Harish Rawat हमारे साथ मौजूद है। सर, आपने कोविड के बहुत सारे मुद्दों को उठाया, महँगाई के बहुत सारे मुद्दों को उठाया, सिलेंडर को उठाया, लेकिन उसके बाद भी जिस तरीके से अगर सीट्स की वर्षा की बात करें तो बीजेपी के पास लगातार जिस थोड़ा सा कम जरूर है लेकिन काफी सीटें और आप हार गए हैं।
देखिए, मैं हार को भी स्वीकार करता हूँ और जनता जनार्दन ने जितना प्यार दिया है उसके लिए उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ। लालकुआं के लोगों को भी धन्यवाद कहना चाहता हूँ, इतने अल्प समय में इतना प्यार उन्होंने दिया। और साथ ही साथ मैं अपने सहयोगियों, साथियों सबको धन्यवाद देता हूँ। हाँ, एज ए कैप्टन या कहिए कि चुनाव अभियान के संचालक के रूप में मैं गोल क्लिंच नहीं कर पाया, उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाया जिसको पार्टी प्राप्त करने की हकदार थी। गोल पोस्ट तक हमारे सब लोग लेकर के गए मगर गोल नहीं कर पाया। तो मैं, आ, मैंने इसीलिए कहा कि मैं अपनी जिम्मेदारी स्वीकार करता हूं और ये कैंपेन कमेटी के चेयरमैन के तौर पर मेरा फेलियर था जिससे ये कमी रह गई, अन्यथा इतने उत्साहपूर्ण तरीके से चुनाव लड़ा गया और इतने कोऑर्डिनेटेड तरीके से एआईसीसी ने चुनाव लड़ाया, उसके लिए मैं उनको बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
सर, पचास साल से अधिक समय से आप राजनीति कर रहे हैं, उसके बाद भी इस तरह से, क्योंकि पिछली बार का चुनाव भी आप दो चुनाव हार गए थे और उसके बाद में ये, आपको क्या लगता है कि क्या ऐसी कमी थी जिसको आपको अब दूर करने की जरूरत है?
हाँ, मैं आश्चर्यचकित हूँ कि इतनी गंभीर महंगाई की स्थिति, बेरोजगारी चरम पर, कोरोना काल में सरकार ने लोगों को बेहाल छोड़ दिया, डबल इंजन फेल, विकास ठप पड़ा हुआ है, कुशासन की इंतहा है, इसके बावजूद भी भाजपा, भाजपा लोगों के आशीर्वाद से मालामाल है। बल्कि मुझे तो आश्चर्य है क्यों pushkar Singh dhami को लोगों ने दंडित कर दिया। यदि ये पापी थे भाजपा के तो दंडित करना तो पूरे भाजपा को दंडित करते, मगर अब जनता जनार्दन है, उसने ये मैंडेट दिया है। पचपन साल में जो कुछ हमने पढ़ा वो ये पढ़ा कि राजा जो जनता की भावना को नहीं समझता, उसकी पीड़ा को नहीं समझता है, तो उसको राजा रहने का कोई हक नहीं है। यहाँ तो राजा पीड़ा ही पीड़ा दे रहा है। महंगाई से त्रस्त लोग, बेरोजगारी से त्रस्त लोग, कुशासन से त्रस्त लोग, भ्रष्टाचार से त्रस्त लोग जो है, लेकिन फिर भी भाजपा है, फिर भी भाजपा है।
सर, आप भी लेकिन आप भी लेकिन खनन प्रेमी के नाम की छड़ी लेकर pushkar Singh dhami के पीछे लगातार पड़े रहे सर।
नहीं, मुझे बल्कि मैं ये ठीक है, मैं इस बात को लेकर के जरा सा पीड़ित था क्योंकि एक अच्छी शुरुआत नहीं कर रहे थे वो, लेकिन मैं ये नहीं चाहता था कि मुख्यमंत्री हारे। ये मुख्यमंत्रियों को हराने की जो परंपरा है ये उत्तराखंड के अंदर जो है पूरी सारी राजनीति को सेकी बना रही है। ये मैं उम्मीद करता हूं कि pushkar Singh dhami अंतिम ऐसे मुख्यमंत्री हों जो हारे चुनाव जो है। आफ्टर ऑल विधानसभा में अनुभव और उन सब चीजें चाहिए, सब, सब वो चाहिए तो। लेकिन ये अब जनता जनार्दन का निर्णय है, हमको स्वीकार्य है। अब मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि मैंने ऐसा उत्साहपूर्ण वातावरण कांग्रेस के लिए या चैलेंजिंग पार्टी के लिए कभी भी नहीं देखा, चैलेंजर के लिए जो है जिस, जिस वातावरण में ये चुनाव लड़ा गया और कांग्रेस जनों में जो उत्साह था वो देखने काबिल था। लेकिन उसके बावजूद भी मैं आश्चर्यचकित हूं चुनाव परिणामों को लेकर के और भाजपा की जीत को लेकर के आश्चर्यचकित हूं कि इतने, इतने सब बा-, बातों के बावजूद भी यदि चुनाव जीता जा सकता है तो फिर भाजपा के पास कहीं न कहीं से कोई ऐसी शक्ति जरूर आ गई है जादुई जिससे सब चीजें मैं हो जा रही हैं।
सर, तीन कैप्टन थे अलग अलग पार्टी की बात अगर हम करें, चाहे कर्नल कोठियाल की बात करें, Harish Rawat की बात करें या फिर pushkar Singh dhami की बात करें, तीनों ही अपना चुनाव हार गए। क्या लगता है सर कि यहाँ की जनता क्या पहले से अगर कोई नाम का ऐलान हो जाए या उनके सामने आ जाए तो वो चाहती नहीं है या फिर कोई और वजह है?
मैं तो इस कारण को समझ नहीं पाया। खैर कर्नल कोठियाल तो बेचारे उनको, उनको इसमें शामिल न करिए। मैं और, आ, जो है pushkar Singh dhami जरूर जो है हमको अपने गहराई से म-, मनन करना पड़ेगा कि क्या कारण है, क्यों हम जनता का विश्वास नहीं जीत पाए। और मैं तो कम से कम ये चाहूंगा कि एक बार फिर से मैं अपने को खोजूं, आखिर जनप्रतिनिधि के रूप में क्यों मैं जनता का विश्वास, लोगों का विश्वास नहीं जीत पा रहा हूं। क्योंकि जिन सवालों को मैं उठा रहा हूं, जिन बातों के लिए मैं खड़ा हूं, जिनके लिए मैं संघर्ष करता हूं, जिनके लिए मैंने अपने आप को समर्पित कर रखा, वही तो उत्तराखंड का सॉल्यूशन है। उत्तराखंड के पास कोई दूसरा सॉल्यूशन नहीं है। जिन सवालों को उत्तराखंड के लोग उठाते हैं, बेरोजगारी, पलायन आदि आदि के, उनका सॉल्यूशन केवल जो Harish Rawat कहता रहा वही है, कोई दूसरा विकल्प है ही नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी Harish Rawat जो है, अ, अ, जहां जो है उत्तराखंडियत का मायका कह सकता हूं मैं, अ, लालकुआ को, वहां चुनाव हार जाता है। तो मैं तो केवल अपने जिन बातों को मैं उठा रहा था उसके लिए चुनाव जीत जाना चाहता, जाता और नॉमिनेशन करता, जीत करके आ जाना चाहता। तो कहीं न कहीं पर कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें जनप्रतिनिधि के रूप में मैं लोगों में विश्वास नहीं जगा पा रहा हूं कि भाई मैं एक अच्छा जनप्रतिनिधि हूं। आप चुनाव लड़ूं ना लड़ूं, मैं चुनाव लड़-, लड़ने पर तो मैं सौ बार विचार करूंगा, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि मैं इस शंका का निराकरण करना चाहता हूं, एक बार अपने को रीइन्वेंट करना चाहता हूं। इसलिए यदि पार्टी मुझे इजाजत देगी तो मैं न्याय पंचायत कांग्रेस का अध्यक्ष बन करके कुछ साल काम करूंगा और एक छोटे से गांव को मॉडल के रूप में लेकर के शायद जो मेरी सोच है अपने राज्य के विषय में, उस पर कुछ पहल प्रारंभ कर सकूं।
किसी अपने पड़ोसी की कोई वो तो नहीं लगती है आपको ये कारस्तानी?
नहीं, किसी के, किसी का, सब लोगों की सद्भावनाएं मेरे साथ थी।
सर, एक मेरा सवाल है, उत्तराखंड की टीम के कैप्टन आप हैं, आपने जिम्मेदारी ली, भरपूर तरीके से जिम्मेदारी ली, पीछे नहीं हटे आप। देश में और पाँच जगह पे चुनाव हुए, वहाँ पर हार हुई, तो क्या लगता है आपको कि जो कांग्रेस के कैप्टन है, मुख्य कैप्टन, क्या जिम्मेदारी वहाँ बनती है?
तो हर राज्य के अपने
I am talking about Rahul Gandhi.
ये, ये थोड़ी छोटे छोटे सेक्टर हैं, हर राज्य के अपने पॉलिटिकल डायनेमिक्स है, तो वो राज्य के लोग विचार करेंगे, उनको भी देखो कहीं कुछ चूक रही है, चाहे पंजाब हो, चाहे गोवा हो, चाहे मणिपुर हो, या जो है हमको देखना पड़ेगा। जैसे उत्तर प्रदेश में तो एक चूक समझ में आती है, हमारी प्रियंका जी बहुत काम किया, अथक परिश्रम किया, हिला दिया उन्होंने सरकार को, पूरी मोदी योगी सरकार को, बल्कि अखिलेश जी को जो थोड़ा बहुत ये मिला है वो उन्हीं के परिश्रम का फल उनको मिला है, अखिलेश जी को मिला है, क्योंकि उनकी पार्टी के कैडर मौजूद था। तो वहां तो हमारी समझ में आता है हमको अपने कैडर को फिर से रिबिल्ड करना है। लेकिन और जगह क्यों हम आ रहे हैं, अलग अलग जगहों के विश्लेषण होंगे, वहां के लोगों को विश्लेषण करना चाहिए और अपनी कमियों को हमको खुद दूर करना पड़ेगा। हमारे कोई आकर के नहीं जिताएगा, हमको खुद जीतना पड़ेगा, इस, इस भावना से काम करना पड़ेगा। और मैं जितने दिन जिंदा रहूंगा मैं इस भावना से काम करूंगा, यहाँ के कांग्रेस के लिए कंट्रीब्यूट करूंगा।
हर,
उत्तराखंड कांग्रेस, कांग्रेस के साथ निरंतर मुझे, चाहे मैं एक छोटा सा ही सहयोग दे सकूंगा या थोड़ा सा योगदान दे सकूंगा, वो योगदान मैं निरंतर दूंगा।
Harish Rawat के लिए एक सवाल है, क्या Harish Rawat चुनाव अब लड़ेंगे या लोगों को लड़वाएँगे, या कोई मतलब किंग मेकर की भूमिका निभाएँगे या फिर खुद किंग बनेंगे?
अब इतनी बार हारदा हारदा हो गया, अब, अब उस पर कितनी मोहर लगानी बाकी है।
तो क्या संन्यास, संन्यास ले रहे हैं क्या?
किसने कह दिया संन्यास ले रहा हूं? मैंने तो अभी आपके सामने कहा मैं अपने को रीइन्वेंट कर रहा हूं। तो संन्यास, संन्यासी अपने को रीइन्वेंट थोड़ी करता है, मैं तो रीइन्वेंट कर।
एक, एक जगह निराशा हुई है सर, तो एक खुशी भी आपके घर में आई है। अनुपमा बहुत अच्छे मार्जिन से चुनाव जीती हैं और एक कद्दावर, अ, कैबिनेट मंत्री को उन्होंने हराया है।
अनुपमा अपना पॉलिटिकल,
क्या लगता है?
देखो अनुपमा का अपना पॉलिटिकल वो है, वो पिछले पंद्रह एक साल से काम कर रही थी, लोगों ने उसके परिश्रम का रिवार्ड दिया है और मुझे पूरा विश्वास है कि वो अच्छी लेजिस्लेचर साबित होगी। मेरा आशीर्वाद है बेटी के तौर पर, और दूसरे भी हमारे लोग जो नए जीत करके आए हैं उनके साथ मेरा आशीर्वाद है, वो बहुत अच्छे विधायक अपने को सिद्ध करेंगे। और हमारे पास बहुत अच्छी टीम है, जितने लोगों को जिताया है जनता ने उसके लिए भी मैं धन्यवाद देता हूं जनता को कि हम एक बहुत ही सक्षम अपोजिशन सिद्ध होंगे।
आज से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
Harish Rawat एक ऐसी शख्सियत है जो कभी हार नहीं मानते हैं। बहुत खुलकर सभी सवालों का जवाब भी दिया और अपने बारे में पूरी तरह से बताया कि कैसे वो री इन्वेंट करना चाहते हैं। कैमरामैन अफजाल अहमद के साथ दिलीप सिंह राठौड़, Dehradun.